Guys, I started a new lesson of matter in our surroundings. तो मैट हमारे सराउंडिंग्स में कौन कौन से मैटर्स होते हैं? तो ठीक है, तो फर्स्ट सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो हमारे जो आसपास है उसके बारे में हम मैटर्स के बारे में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट, तो what is the meaning of matter? तो first the matter is definition. The matter is the substance which have a mass and occupy space. यानी एक मैटर एक ऐसा सब्सटेंस है जिसके पास मास और स्पेस होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा स्पेस होनी चाहिए, कम भी होनी चाहिए, तो उसको हम क्या बोलते हैं? मैटर बोलते हैं। Matter is the made of tiny particles. यानी मैटर किससे बना होता है? टाइनी पार्टिकल्स से बना होता है। तो ये टाइनी पार्टिकल्स कौन कौन से हैं, तो ये हम आगे के सेक्शन में पढ़ेंगे कि टाइनी के पार्टिकल्स क्या क्या होते हैं, क्या होता है, क्या नहीं होता है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, तो सब हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। अभी new the characteristics of particles, तो दे आर कंटिन्यूसली मूविंग। यानी कि इसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूसली क्या करते हैं, मूव करते रहते हैं। They having a space between them, यानी कि जो पार्टिकल्स के बीच में क्या होती है, स्पेस होती है, ठीक है। Third, they attract each other, यानी कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे के क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो ये हमारे था तीन पार्टिकल्स ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स। तो फर्स्ट है दे आर कंटिन्यूसली मूविंग, तो वो कंटिन्यूसली क्या करते हैं, मूव करते रहते हैं। Second, they having a space between them, यानी कि जो पार्टिकल्स होते हैं उसके बीच में क्या होती है, स्पेस होती है। Third, they attract each other, यानी कि जो पार्टिकल्स होते हैं एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट करते हैं। तो first matter is the definition is the most IMP. तो matter is the substance which have a mass and occupy space, यानी कि जो मैटर यानी कि ऐसा सब्सटेंस है जिसके पास मास और ऑक्यूपाई स्पेस होना चाहिए। Matter is the made of tiny tiny particles. Matter किससे बना होता है, टाइनी पार्टिकल से बना होता है। उसके example notebook, pen, star, sun, planet, air, ये सब के पास मैस भी है, मास भी है और क्या है, स्पेस भी है। तो ये सारे ये मैटर के एग्जाम्पल है, notebook, pen, star, sun, planet और एयर। अभी हमने जो थ्री कैरेक्टर्स पढ़े थे, तो वन बाय वन हम उस कैरेक्टर्स को रिपीट करते हैं। तो फर्स्ट है the particles of matter are continuously moving, यानी वो किस तरह से मूव करते हैं, तो उसके बारे में पढ़ेंगे। तो particle possess kinetic energy. As the temperature rise particles move faster because kinetic energy increases. अभी देखो एक एक्टिविटी करते हैं। एक्टिविटी में क्या है कि एक ग्लास है, ग्लास है, ग्लास के अंदर पूरा पानी भर दिया, ठीक है, ये वाटर है, वाटर। अभी ये वाटर है तो यहाँ पर हमने इंक डाल दी, तो इंक डालने के बाद थोड़ा टाइम देखने के बाद ग्लास में पूरा में अंदर क्या हो जाएगा, इंक इंक आ जाएगा थोड़े टाइम के बाद। यानी जो पानी का कलर है वो भी क्या हो जाएगा, थोड़े टाइम के बाद चेंज हो जाएगा। तो एक चेंज क्यों होता है, तो उसके बारे में हमने एक्टिविटी में देखो तो पार्टिकल पोसेस काइनेटिक एनर्जी, यानी कि जो वाटर होता है उसके पास क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है। तो as the temperature rise particles moves faster because kinetic energy increases, यानी हम पानी को उबालते हैं तो उबालते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, पानी फटाफट से उबलना स्टार्ट हो जाता है। अभी वही उबले हुए पानी के अंदर हमने शुगर डालो या नमक डालो तो जल्दी से फटाफट वो क्या हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है। वैसे ही कूल पानी में हम, कूल वाटर में हम शुगर डालोगे तो टाइम क्या लेगा, ज़्यादा लेगा। तो इसलिए ऐसा बोला जाता है कि as the temperature rise particles moves faster because kinetic energy increase. यानी कि जैसे जैसे हम टेम्परेचर देना स्टार्ट करेंगे तब पार्टिकल्स होते वो क्या होता है, उसके अंदर जो पार्टिकल्स है वो मूव, फास्ट मूव करना स्टार्ट कर देते हैं। क्यों करते थे? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज, क्योंकि काइनेटिक जो पानी के अंदर जो काइनेटिक एनर्जी है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज होती। इसके लिए से ये जो पार्टिकल्स है वो मूवमेंट, उसका मूवमेंट क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। और पार्टिकल्स पोसेस काइनेटिक एनर्जी, यानी कि पार्टिकल के पास कौन सी एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी। तो उसकी एक्टिविटी हम देख लिए। अब मूवमेंट, तो मूवमेंट किसमें कैसा होता है, तो movement is minimum in solids, यानी सॉलिड में उसका मूवमेंट कैसा होगा, होगा पर थोड़ा बहुत होगा। फिर मोर इन लिक्विड्स, यानी कि जो सॉलिड के हिसाब से, कंपैरिजन के हिसाब से लिक्विड में उसका मूवमेंट क्या होगा, ज़्यादा होगा। जो आपने देखा होगा कि इसके अंदर शुगर डालते हैं तो लिक्विड में अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं उसके जो मूवमेंट होते हैं वो क्या होते हैं, फास्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि उसके पास जो स्पेस होती है वो ज़्यादा सॉलिड से कंपेरिजन के ज़्यादा होती है। एंड मैक्सिमम इन गैसेस, तो गैसेस में क्या होगा, वो मूवमेंट उसकी ज़्यादा होगी, क्योंकि गैस के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं उसके बीच के जो स्पेस होती है पार्टिकल्स के बीच में वो बहुत ज़्यादा होता है। किसके कंपैरिजन में, लिक्विड के कंपैरिजन में। तो ये सॉलिड के हिसाब से मूवमेंट ये जो है पार्टिकल्स की मूवमेंट्स के सॉलिड में कैसी होगी, मिनिमम होगी, लिक्विड में कैसी होगी, सॉलिड से ज़्यादा होगी। और सबसे ज़्यादा किसमें मूवमेंट देखने को ज़्यादा मिलेगी, तो गैसेस में। अभी हमारा सेकंड था particles of matter having a space, यानी कि जो पार्टिकल्स को जो मैटर होता है उन दोनों के बीच में क्या होता है, स्पेस होता है। तो the space between them particles minimum in solids, more in liquids and maximum in gases. अभी एक इसको एक्टिविटी से समझते हैं। अभी एक ग्लास लेते हैं, ये हमारा मान लो कि एक ग्लास है, ठीक है। अभी ग्लास के अंदर वाटर डालते हैं, ये पानी है, इसमें क्या डाला है, वाटर। अभी यहाँ पर हमने एक उसका वाटर का लेवल चेक कर लिया, ये हमारा क्या है, वाटर का लेवल है, ठीक है। अभी उसके अंदर हम क्या डालते हैं, सॉल्ट या अदरवाइज शुगर। अभी ग्लास को हिलाना नहीं है, ग्लास को वैसे ही का वैसे ही रखना है। अभी उसके अंदर हम सॉल्ट डालते एक चम्मच, ठीक है। तो चम्मच डाल ले तो चम्मच के आप मदद से आप उसको पूरा क्या कराना है, हिलाना है। तो हिलाने के बाद ये पूरा का पूरा जो अंदर सॉल्ट है वो चाहे वो क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा अंदर, उसमें मिक्स हो जाएगा ना।
शुगर भी डालोगे तो थोड़े घंटे चम्मच के बाद हिलाओगे तो उसमें भी क्या हो जाता है, पानी में पूरे पूरा मिक्स हो जाता है। उसके बाद लेवल चेक करना है, तो क्या शुगर डालने के बाद या सॉल्ट डालने के बाद क्या वाटर का लेवल वही रहता है या राइज होता है कि इंक्रीज होता है, तो वो सब हमें क्या करना है, देखना है एक्टिविटी में। तो पूरा एक्टिविटी आप करोगे तो उनके अंदर एक चम्मच आप सॉल्ट डालोगे तो पूरा का पूरा वो क्या हो जाएगा, सॉल्ट डिसोल्व हो जाएगा और वाटर का लेवल वहीं का वहीं रहेगा, कुछ इंक्रीज होगा नहीं। तो उस क्यों इंक्रीज नहीं होता है और क्यों सॉल्ट डिसोल्व होने के बाद जो उसके जो सॉल्ट के जो पार्टिकल्स होते हैं वो कहाँ चले जाते हैं। तो देखो यहाँ पर the space between them the particles minimum in solids के सॉलिड के अंदर वो जिसके स्पेस होती है वो क्या होती है, एकदम बहुत कम होती है। लिक्विड में बहुत ज़्यादा होती है, यानी इसके अंदर जो पार्टिकल्स की जो स्पेस है वो ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि सॉल्ट के जो पार्टिकल्स होते हैं उसके अंदर भी बीच में आ जाएँगे, इसलिए यहाँ पर वाटर का लेवल इंक्रीज होगा नहीं। वैसे ही मैक्सिमम इन गैस, तो मैक्सिमम के अंदर जो स्पेस होती है वो कैसी होती है, बहुत ज़्यादा होती है। आगे आगे के सेक्शन में हम उसके फिगर भी ड्रॉ करेंगे कि केवल लिक्विड में पार्टिकल्स की जो स्पेस होती है वो कैसी होती है, सॉलिड में कैसी होती है, गैस में कैसी होती है। तो यहाँ पर particles of matter having a space between them, यानी कि पार्टिकल्स की जो स्पेस होती है किसमें ज़्यादा होती है किसमें कम होती है, तो सॉलिड में बहुत कम देखने को मिलती है और लिक्विड में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और गैसेस में भी बहुत ज़्यादा, किसके कंपैरिजन में, सॉलिड के हिसाब से। तो हमने यहाँ पर एक्टिविटी भी की है कि एक ग्लास लेना है, उसके अंदर वाटर डालना है, फिर एक चम्मच आपको सॉल्ट या शुगर डालना है, फिर चम्मच से उसको हिलाना है। तो यहाँ पर वाटर का जो लेवल है वो चेक करना है, तो वाटर का लेवल जो आपका वही का वही रहेगा और जो सॉल्ट है वो पूरे का पूरा क्या हो जाएगा, पानी के अंदर मिक्स हो जाएगा। कि तो जो सॉल्ट के जो पार्टिकल्स थे, आपने एक चम्मच डाला तो वाटर का लेवल क्या हो जाना चाहिए, इंक्रीज। पर क्यों इंक्रीज नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर जो लिक्विड के अंदर जो पार्टिकल्स की जो स्पेस होती है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है, यानी कि जो सॉल्ट के जो पार्टिकल्स है उसके इसके स्पेस में बीच में आ जाएँगे, इसकी वजह से ये वाटर का लेवल इंक्रीज होता नहीं है। अभी हमारा थर्ड नंबर है particles of matter attract each other, यानी कि जो पार्टिकल्स के जो अंदर मैटर के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे से क्या, एक दूसरे के साथ क्या होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं। तो, तो उस अट्रैक्ट से वजह से क्या क्या होता है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, यानी कि जो पार्टिकल्स के बीच में जो अट्रैक्शन वाला फोर्स है वो किसमें ज़्यादा होता है, solid in maximum, liquid in intermediate in liquids and negligible in gases, यानी गैसेस के अंदर आपको देखने को मिलेगा नहीं, सॉलिड के अंदर ज़्यादा है, लिक्विड के अंदर थोड़े बहुत कम और गैस के अंदर ये सारे अट्रैक्शन देखने को मिलेगा नहीं। तो हम चेक करते हैं कि, कि एक लेते हैं, यहाँ पर एक हमारा नल है, ठीक है, अभी ये नल में से पानी आ रहा है, क्या आ रहा है, वाटर, वाटर इस तरह से आ रहा है, बीच में आप उंगली रखोगे, यानी हमारा कोई सब्सटेंस है जो बीच में रख दिया, तो बीच में रखने के बाद हमारा जो पानी है उसके जो वेव है कैसे हो जाएँगे इस तरफ से, ठीक है, तो इस तरह से उसका फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। फिर इसी सब्सटेंस को आप रिमूव करोगे तो जो यानी फिर से टाइप का जो पूरे का पूरा जो फिर से है ये एकदम से कंटिन्यूसली पानी आता रहेगा। तो यानी कि जो उसके बीच में जो फ्लो है तो हमारे यहाँ पर क्या हो जाना है, टूट जाना चाहिए, पर टूटता नहीं है। तो क्यों नहीं टूटता? आप नल के पानी में उंगली डालोगे तो जो पानी ऊपर से गिर रहा है तो यानी एक तरफ से इधर जाएगा, थोड़ा बहुत पानी उस तरफ से आएगा, पर हमारी जो कंटिन्यूसली मूवमेंट है वो टूटेगी नहीं। तो टूटती क्यों नहीं? क्योंकि जो उसके अंदर जो पार्टिकल्स की जो अट्रैक्शन होती है वो एक दूसरे के साथ फोर्स अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए से यहाँ पर कंटिन्यूसली आपको फ्लो मूवमेंट देखने को मिलती है। तो किसके अंदर फोर्स ज़्यादा होता है? सॉलिड के अंदर मैक्सिमम होता है, लिक्विड के अंदर थोड़ा बहुत होता है, और गैसेस के अंदर ये फोर्स अट्रैक्शन देखने को मिलता नहीं है। ठीक है, तो ये हमारा मोमेंट ऑफ अट्रैक्शन था। अभी नाउ स्टेट ऑफ मैटर, यानी मैटर के स्टेट कैसे होते हैं? तो मैटर के स्टेट फर्स्ट क्या है, सॉलिड। तो देखो यहाँ पर जो पार्टिकल्स है उसके बीच में जो स्पेस है वो बहुत ज़्यादा क्या है, कम है। हमने इसकी एक फिगर ड्रॉ करी है, ये सारे पार्टिकल्स है, पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस होती है वो बहुत क्या होती है, कम देखने को मिलती है। यानी उसका एक शेप कैसा होता है, डिफाइनेट शेप, डिस्टेंटिक बाउंड्रीज, यानी उसकी जो बाउंड्रीज होती है वो क्या होती है, एकदम से डिस्टेंटिक होती है। रिगड, यानी कोई उसके जो पार्टिकल्स के बीच में उसका अट्रैक्शन होता है वो देखने को क्या मिलता है, स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है। इनकॉम्प्रेसिबल, यानी आप सॉलिड टेबल को मान लेते हैं, टेबल ले लिया, ठीक है, तो टेबल को आप प्रेशर डालोगे तो उसका जो शेप और साइज़ है वो आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा नहीं। तो इनकॉम्प्रेसिबल यानी कि उसके ऊपर प्रेशर डालोगे तो भी वो उसका शेप चेंज होगा नहीं। एंड डिफाइनाइट वॉल्यूम, यानी कि कोई भी आप सब्सटेंस सॉलिड ले लो, आइस क्यूब ले लो, कोई भी ले लो, तो उसका जो वॉल्यूम होता है वो कैसा होता है, डिफाइनाइट, यानी जो जैसा वॉल्यूम है उसका वैसे का वैसा ही होता है, यानी हम डिफाइन कर सकते हैं उसका वॉल्यूम, उसका शेप भी हम डिफाइन कर सकते हैं, उसकी बाउंड्री भी कैसी होती है, डिस्टेंट बाउंड्री, यानी कि जो उसकी बाउंड्री बनी है सॉलिड में, जैसे कि आइस क्यूब है तो उसकी बाउंड्री है वो वैसी की वैसी रहेगी। अब उसके अंदर हम प्रेशर डालते हैं तो प्रेशर ज़्यादा प्रेशर करोगे तो ये सॉलिड क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, पर उसका जो शेप है वो वैसे का वैसे रहेगा, यानी इनकॉम्प्रेसिबल। उसके बीच में जो कैसा होता है, अट्रैक्शन ज़्यादा होता है। तो ये हमने पढ़ा है कि, कि उस सॉलिड के अंदर मैक्सिमम होता है, और सॉलिड तो हो वो होता है वो कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, यानी रिगेड। रिगेड मीन्स के सॉलिड कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। तो ये था सॉलिड के बारे में कैरेक्टरिस्टिक्स। तो फर्स्ट है उसका जो शेप होता है डिफाइनेट होता है, फिर उसकी बाउंड्रीज कैसी होती है, डिस्टर्निक होती है, फिर सॉलिड कैसा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, और इनकम्प्रेसिबल, यानी इनकम्प्रेसिबल यानी कि उसके अंदर आप सॉलिड के ऊपर प्रेस प्रेशर डालोगे तो उसका जो शेप है और साइज है वो चेंज होगी नहीं, और उसका जो वॉल्यूम है वो कैसा होता है, डिफाइनाइट होता है। तो ये हमारा ये सॉलिड हो गया। अभी नाउ सेकंड स्टेट है हमारा लिक्विड।
तो यहाँ पर देख सकते हो लिक्विड की हमने फिगर ड्रॉ करी तो यहाँ पर देखो पार्टिकल्स के बीच में देख थोड़ी थोड़ी स्पेस देखने को मिल रही है, ठीक है। तो उसको एक यहाँ पर no definite shape, no defined यानी स्पेस, यानी आप ग्लास में डालोगे तो उसका जो वाटर का शेप है वो वाटर जैसा हो, ग्लास जैसा हो जाएगा। बीकर में डालोगे तो उसका जो बीकर का जो शेप है वैसा हो जाएगा। आप बर्नी में डालोगे तो जो उसका शेप है वाटर का लेवल, यानी आप किसी भी लिक्विड में डालोगे तो जो आपने सब्सटेंस लिया है उस हिसाब से उसका शेप बनेगा, यानी no definite shape and no definite boundaries. आप वाटर को यहाँ पर लिक्विड को किसी भी जगह डालोगे तो उसका जो बाउंड्रीज है वो आपको आप निश्चित कर सकते नहीं है, क्योंकि उसकी जो बाउंड्रीज है, आप वाटर को यहाँ पर जैसे कि सरफेस पे आप यहाँ भी किसी भी नीचे गिरा देते हो, गिरा दोगे तो वाटर का जो लेवल है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, फैल जाएगा वो पूरा लिक्विड। तो यानी उसकी जो बाउंड्रीज भी होती है वो नॉन डिफाइनेट, यानी हम, हम उसकी बाउंड्रीज को डिफाइनेट कर सकते नहीं है। फ्लूडिटी, फ्लूडिटी मीन्स कि उसका जो लिक्विड का जो फ्लो है वो क्या कैसा है, बहने वाला, बहने वाला उसका उस बोलते हैं हम फ्लूडिटी, ठीक है। यानी लिक्विड कैसा होता है, फ्लूडिटी। फिर लो कॉम्प्रेसिबल, यानी उसके अंदर आप प्रेशर भी डालोगे तो थोड़ा बहुत वो काम करेगा, यानी कि जैसे कि ग्लास में आपने वाटर दिया, प्रेशर करोगे तो उसका जो शेप है वो क्या हो जाएगा, थोड़ा बहुत चेंज हो जाएगा, यानी उसके ऊपर लो कॉम्प्रेसिबल प्रेशर भी काम करता है। और उसका जो वॉल्यूम है वो कैसा है, डिफाइनेट वॉल्यूम है। तो लिक्विड था, लिक्विड की फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, नो डिफाइनेट शेप, यानी उसका जो शेप होता है वो हम डिफाइन कर सकते नहीं है, उसकी बाउंड्रीज भी हम डिफाइन कर सकते नहीं है। फ्लूडिटी, फ्लूडिटी मीन्स के वो कैसा होता है, बहने वाला होता है। फिर लो कॉम्प्रेसिबल, यानी उसके ऊपर प्रेशर करेगा पर थोड़ा बहुत काम करेगा, और उसका जो वॉल्यूम है वो कैसा होता है, डिफाइनेट। अभी हम बात करेंगे गैस, तो गैस की हमने एक फिगर ड्रॉ करी है, उसके अंदर देखो पार्टिकल्स की जो फिगर होती है कैसे होती है, यानी उसके बीच में जो शेप आप देख रहे हो स्पेस, वो लिक्विड से भी ज़्यादा होती है और सॉलिड से भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। अभी उसके अंदर देखोगे तो नो डिफाइनेट शेप, यानी गैस का जो हम शेप है वो डिफाइन कर सकते नहीं है। नो डिफाइनेट बाउंड्रीज, यानी जिसके अंदर जैसा भी डालोगे तो वो अपना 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 शेप बना लेगा, तो उसकी भी बाउंड्रीज भी उसकी क्या होती है हम डिफाइन कर सकते नहीं है। फ्लूडिटी, फ्लूडिटी मीन्स कि गैस भी कैसा होता है, बहने वाला ही होता है। और हाई कॉम्प्रेसिबल, यानी वो हाई प्रेशर पे भी काम कर सकता है। हम गैसेस पे ऊपर प्रेशर करते हैं, आपने देखा होगा किसी सिलेंडर के अंदर गैस डाल दे तो वो किस पे ऊपर काम करता है, प्रेशर के ऊपर। तो वो उसका जो गैस की जो कैरेक्टरिस्टिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स है तो वो कैसी होती है, हाई कॉम्प्रेसिबल और नो डिफाइनेट वॉल्यूम, यानी हम उसका वॉल्यूम डिफाइन कर सकते नहीं है। लिक्विड में हम कर सकते हैं, सॉलिड में कर सकते हैं, पर गैसेस में उसका वॉल्यूम हम डिफाइन कर सकते नहीं है। अभी प्रेशर की बात करते हैं तो सॉलिड के अंदर प्रेशर कैसा होता है, इनकॉम्प्रेसिबल, यानी उसके अंदर प्रेशर काम करेगा नहीं। लिक्विड के अंदर थोड़ा बहुत होता है और गैस के अंदर बहुत ज़्यादा प्रेशर पे काम कर सकते हैं। फ्लूइडिटी में दोनों में आएगा, किस किस में, लिक्विड और गैसेस में आएगा। फिर दोनों में खाली सॉलिड में उसकी बाउंड्रीज रह सकती है, यानी कि सॉलिड को सब्सटेंस होता है तो उसकी बाउंड्री हम डिफाइन कर सकते हैं, पर कि लिक्विड और गैस की हम बाउंड्री डिफाइन कर सकते नहीं है। फिर वैसे ही कि हम सॉलिड का जो शेप होता है वो वैसे का वैसे ही रहता है, बाकी हम लिक्विड और गैस के अंदर जो शेप है वो हम डिफाइन कर सकते नहीं है, क्योंकि जो वाटर में डालोगे तो वो उस टाइप का शेप ले लेगा, फिर हम बीकर में डालोगे तो उस टाइप का शेप ले लेगा। फिर आप चाय भी किसी भी सब्सटेंस में डाल दो, सिलेंडर में डाल दो या वाटर और लिक्विड लिक्विड और गैस को, तो वो अपने अपने तरीके से शेप ले लेते हैं। कैसा सबसे जैसा सब्सटेंस होता है उस हिसाब से वो अपने क्या करते हैं, शेप ले लेते हैं। तो ये था हमारा पार्ट वन।